जीवन चुनोतियों से बड़ा है और चुनोतियां कई प्रकार की होती हैं यहां भी हम एक चुनोति को देख रहे हैं और चुनोति का सामना कर रहे हैं हम सब और सिरोही के साथ पूरे राजस्थान में इस तरह की चुनोति हम देख सकते हैं ये सिरोही का कालकाजी का तालाब है बहुत बड़ा तालाब है जो सिरोही समेंग यहां के आज़े आस पास जीवों की प्यास बुजाने का काम करता था आज से दस दिन पहले यहां कुछ थोड़ा बहुत पानी था वो भी लगभग क्या बिल्कुल पूरी तरह सुग्या और चुकि पानी तालाब का सुग्या लेकिन लोगों की आखों में पानी आज कुछ बचा हुआ है और उसी पानी की बात हम आज यहां कर रहे हैं सिरोही के इस सिरणवा की पहाड़ी के बहुत सारे जानवर जंगली जानवर चुकि पहाड में पानी की कोई अभी संभावना नहीं है कोई कलपना नहीं कर सकते तो यह पूरी जंगली जानवर और यहां के मवेशी आदी इस तालाब और इस तरह की कुछ नाडियों में आके अपनी प्यास बुझाने आते थे मैं यहां यह बताना चाह रहा हूं कि मनुष्य को यह सामर्थ दिया है मनुष्य को यह सामर्थ दिया है कि इस तरह की चुनोतियों का वो सामना कर सके हम यहां यह दो टैंकर देख रहा है यहां से एक यह व्यवस्ता किये है और यह पाइप क वालंकि यह एक वीराट काम है। हमको चार महीने इस मुहीम को चलाना है जब तक बारिस नहीं आ जाती क्योंकि हमारा यह ठेर अगा जीवदया का यह ठेर आएगा कि पानी की कमी से कोई जानवर नहीं मरें, फिर भ़ले वह छोटे से छोटा जानवर हो पक्षी हो पशु हो ये एक तरीका निकाला है क्योंकि हम कुद्रत नहीं हैं इस तालाब जैसे विशाल काम नहीं कर सकते हैं लेकिन हमने हमारे आधनिया रगुना जी माली साब का मैं इस काम के लिए सबसे बड़ा धन्यवाद करूँगा धन्यवाद भी छोटा हो पित्र काम है और इन कारियों की जितनी प्रसंसा की जाए उतनी कम है हमारे सामने ये बड़ी चुनोती है कि तालाब पूरी तरह सूख गया और हमको ये जंगली जानवरों को बचाना है ये इन मूख प्राणियों को बचाना है जो कमसिकम पानी के अभाव में अपनी जानन और इस पानी को खराब नहीं करें ये प्राकरतिक रूप से पानी बहुत शुद रहेगा और आज इसका सुभरम किया है मैं इस टीम को पहले तो इश्वर से प्रार्षना करता हूँ कि इस टीम को बहुत सामर दे क्योंकि ये बहुत बड़ा काम है जीव दया काम है और यहां ह हमारे इस पूरे इस प्रोग्राम के जिसको कहते हैं आधार इस्तंब हमारे स्री रगनाजी भाई साब को तो मैं कोटी-कोटी धन्यवाद करता हूँ क्योंकि जो शुरुवाती जो शहयोग होता है वो बहुत मायनी रखता है और शहयोग आप आगे भी लोगों से लेके आएं तो आज का आनंद यह है वाई सब आप इस बारे में बताएं यह थोड़ा यह अकाल की इस्तती को देखते हुए जी जी और आज दिन तक कालका जी तालाब का पानी कभी खतम नहीं होता था लेकिन आपके जो ऐसी इस्तती जो बनी है उसको मद्द नजर रखते हुए हमारे गोसाला में हमेजा ही सेवा देनेवाले प्रकाओ जी मिठालाल जी वीपक जी और गिले जाते थे और उनको विशा लगा कर अगा है यहां पर पश्णनों के लिए 4 पिल गले जाए जी जी और सिरोग के सभी अच्छे लोग जो भी सेवा देनेवाह इन से संपर करें इसमें छोगाराम जी है जिन्होंने बहुत बड़ा सयोग किया मैं इस गोमाता को देखनू साब ये ये ठीक है भेंस का एक सुभाव होता है और इसलिए ये काटे डाले हैं लेकिन ये प्राकरतिक रूप से शुद्ध पानी और ये इनको पानी तो चाहिए और ये पानी हम प और उसी के बदोलत ये एक बहुत बड़ा प्रियास किया है इससे जुड़ा हुआ प्रियास है के वीर बापसी नाड़ी का भी मैं कई बार जब देखता हूं तो मैं गदगद हो जाता हूं कि वो लगातार उस नाड़ी को भी बढ़ते हैं इस काम को तो सच में बहुत कि पानी खतम हो जाएगा तो क्या होगा क्योंकि ये तो ठीक है बड़े-बड़े जीव हैं जो दिख रहे हैं लेकिन बहुत सारे रेंगने वाले कोई छोटे-छोटे पक्षी जीव उनका कौन ध्यान रखेगा तो ये सब सुंदर कारे हैं आना जी आप क्या कहेंगे वैसा आ यहां दो बाते हैं यहां बताने का अतात पर यह इतना सा है कि बहुत सारे लोगों को जोड़ना है और यह सारा पुन्य भी बठता रहे है नहीं तो यह खैर कोई इतना मुश्किल काम नहीं है अकेले रगुर्णाजी कर सकते हैं पर आपका जो जो सदभावना और वो है कि बहुत सारे लोग इस काम में जुनें तो यह यह देखिए यह यह जल ही जीवन है और कोई बात नहीं यह बैंस का यह सुभाव होता है और प्रकाजी आप क्या कहेंगे क्योंकि आपने मैंने देखा उस दिन बहुत दुखी हो रहे थे हैं कि अब क्या होगा पशू पक मुष्कान और आपके बड़े-बड़े मिठाई के डबे बता रहा है सेवा के लिए एजी टेम त्यार रहते हैं और आप हमारे साथ में आये थे तो इस तलाव में थोड़ा सा पानी पड़ा था उस नाड़े में 100% उसके बाद विचार आया और परकाज जी ने हम बजार व अगर जंडा पकड़ता है तो यहां आजाद हिंद फोस सेना और समाम से त्यार रहती है और आप तो सबको मिठाई गलाते हैं आपकी तरफ से अमने भी कही है अब तो दो तीन ना है अभी चौदा टेंकर डल चुके हैं नेच्रली नेच्रली अरे वाँ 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 बैई इसका तो फुन्य आपको मिलेगा और जन्मो जन्मो तक मिलागा क्योंकि यह संसार में यह जीवान शरीर सब नश्वर है अगर कोई है तो यह आपके सद कारी है जो आप लगातार करते हैं बहुत बहुत है धन्यवाद सादुवाद और आज के आनंद की जै